हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि कंप्यूटर से कैसी फाइलें और जो टेम्परेरी फाइलें होती हैं उनको हम कैसे क्लियर कर सकते हैं। सबसे पहले हम विंडो प्लस आर की को प्रेस करेंगे, उसमें टाइप करेंगे prefetch, P R E F E T C H. इसको इंटर कर देंगे। टाइप करने के बाद इसमें जो है प्रीफिच का जो हमारा फोल्डर है विंडोज़ के अंदर सी ड्राइव में, वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हम कंटिन्यू कर देंगे। यहाँ पे हमारा प्रीफिच का फोल्डर जो है ओपन हो चुका है। हमें इन सारी फाइलों को जो है सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस ए की प्रेस करनी है और शिफ्ट प्लस डिलीट की को प्रेस करना है डिलीट करने के लिए, जिससे हमारा जो डेटा परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। ये हमारा सारी जो टेम्परेरी फाइलें हैं वो डिलीट हो चुकी हैं, कैसी फाइलें हैं डिलीट हो चुकी हैं। इसको क्लोज कर लेंगे। अब दूसरा स्टेप है, हमें फिर से विंडो प्लस आर की को प्रेस करना है और उसमें टाइप करेंगे हम temp, T E M P. ये जो टेम्प है, हम जो सिंपल सा टेम्प लिख रहे हैं, ये हमारे विंडोज़ के अंदर की एक फोल्डर है टेम्प, जिसमें टेम्परेरी डेटा होता है। इसको हम फोल्डर ओपन होने के बाद सेलेक्ट कर लेंगे, सेम इसको डिलीट कर लेंगे, परमानेंटली डिलीट करना है शिफ्ट प्लस डिलीट से। इसको स्किप कर देंगे। अब इसको हम क्लोज करने के बाद हमारा थर्ड ऑप्शन स्टेप है, विंडो प्लस आर की प्रेस करेंगे, उसमें टाइप करेंगे percent T E M P percent. ये जो हमारा परसेंट का फोल्डर है, जो टेम्प का फोल्डर है, ये हमारा जो है, जो हमारा यूजर ओपन है उसके अंदर जो टेम्प ऐप डेटा के अंदर टेम्प फोल्डर के अंदर का डेटा हमें जो है क्लियर करना है। इस सारे डेटा को हम जो है सेलेक्ट कर लेंगे और शिफ्ट प्लस डिलीट का बटन दबा के इसको डिलीट कर लेंगे। इसको स्किप करके क्लोज कर देंगे। हमारा यहाँ से भी डेटा जो है क्लियर हो चुका है। अब इसको हम क्लोज करते हैं। इसमें मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ कि जो हमारा टेम्प फोल्डर है वो ऐप डेटा के अंदर यूजर के अंदर है। अब हमारा फोर्थ स्टेप है, इसमें हम विंडो प्लस आर की फिर से प्रेस करेंगे। इसमें हम टाइप करेंगे क्लियर, M G R, clear M G R, इसको ओके कर देंगे। इससे जो है हमारा सी ड्राइव का जो है डिस्क क्लीन हो जाएगी। ओके करेंगे। इसमें हमें जितने भी हमारे रिसाइकल बिन टेम्परेरी फाइलें हैं वो सारे हमें यहाँ पे, यहाँ से हम क्लियर कर सकते हैं। ये हमें सारे ऑप्शन आ रहे हैं यहाँ पे, हमें क्या क्या हमें यहाँ से रिमूव करना है या फिर क्लियर करना है। इसके बाद जो है हम सारे इनको चेक करने के बाद ओके कर देंगे। ओके करने के बाद जो है हमें यहाँ पे ऑप्शन आएगा डिलीट फाइल का, इस पर हम क्लिक करेंगे। इससे हमारे जितने भी हमने चेक मार्क किया है वो सारी फाइलें जो है डिलीट हो जाएंगी। डिलीट होने के बाद जो है आपका सिस्टम थोड़ा स्मूथली रन करेगा, अच्छे से वर्क करेगा। दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और कमेंट करें।